उत्तर परदेश के पिली भीट जिले के बीजलपूर SKGP Girls Inter College में 200 रुपे अतिरिक्त शुलक फीज के नाम पर बच्चों से लेने का मामला सामने आया है चात्राओं से पूछने पर चात्राओं ने बताया कि कक्षा 12 की रजिस्टर फीज 412 रुपे है और हम लोगों से 612 रुपे लिये गए हैं चात्राओं ने ये भी बताया कि फीज की रसीद नहीं दी जाती रसीद मांगने पर बात को टाल दिया जाता है आपको बता दे कि इस बात की जानकारी के लिए छात्राओं की क्लास टीचर कवीता से पूछा गया तो कवीता यादव ने बताया कि कख्षा 12 की रजिस्टर फीस 412 रुपे है 612 रुपे प्रधानाचारे की कहने पर बच्चों से लिए गए है प्रति बच्चों से 200 रुपे अधिक शुल्क लिया गया है इस कॉलेज के सभी कख्षा के क्लास टीचरों ने बताया कि सभी कख्षा के बच्चों से 200 रुपे अधिक शुल्क लिया गया है कॉलेश के स्टाफ का कहना है कि परधानाचारे एक दबंग महिला है इस परधानाचारे से सब परेशान है दूसरी तरह छत्राओं के अभिभाव को कहना है कि अगर परधानाचारे से फीस की रसीद मांगते हैं तो उनके साथ परधानाचारे के द्वारा अबर्द्र वेवार किया जाता है परधानाचारे महिला होने के कारण अभिभाव कुछ नहीं कर पाते पीली बीट में अधिक फीस लेने का कई बार मामले सामने आ चुके हैं लेकिन परशाशन इस पर अंकूस नहीं लगा पा रहा है मैं सिदाराम सर्मा बीशलपूर बच्ची मेरी स्केज़पी इंटरकालिज में बढ़ती है और फीस का ममला अब घर से पैसे लेके गई थी जब तो मैंने पूचा कितने फीस जमा होगी तो उसने मुझे नहीं बताया बोले 700 रुपे लेके गई थी बोले इतनी फीस जमा होगी तो मैं स्कूल से जानकारी मिलने पर अब कि जब बताया गया कि इतनी फीस जमा होगी तो मैंने कि इतनी जमा होगी है तो पता लगा कि आप 200 रुपे बढ़ती का है इसमें मैंने जब कहा है कि भाई इसमें रसीड दीजे इसकी तो रसीड देने से मिना कर दिया अगी रसीड नहीं देंगे तो मैंने डिया इसको भी शिकाइट की इसकी लेकिन अभी कुई निसाल नहीं हुआ प्रदाना चार्या के आदेश संख्या साथ के अनुसार हम लोगों ने लिया है उस पर उन्होंने सारे मद्वी हम लोगों को लिखके दिये थे कि जो दो स्रुपय का था कि कितना कितना किस मद्वें लोगों को लेना था कि आपको क्या नाम है मन्जुरे विश्यो करना